एलो क्लास, वेलकम बैक बच्चो, लो प्यारे बच्चो, स्टार्ट कर रहे हैं आज का नया लक्चर, बबू, अब हमने फ्योल के प्रिंसिपल बढ़ने आए, टेलर के प्रिंसिपल हम सब कंप्लीट कर चुके हैं, बेटा, और टेकनीक भी लास्ट लक्चर में पूरी हो इस से पच्चर साल, तो बेटा, उन्होंने हिउमन पिहेवर को बहुत अब्जर्ब किया, और बेटा, ऑब्जर्वेशन पर प्रिंसिपल दे दिये, बेटा, अब यह जो 14 प्रिंसिपल दिखाई देने वाले हैं, आपको रोज एक क्लास में बेटा, एक प्रिंसिपल होगा वो यह सब फ्रिंसिपल की पुरी जिंदगी का एक्सपिरियंस है, तो बेटा, यह भी बहुत-बहुत बढ़िया प्रिंसिपल है, लोग समझने की कोशिश करते हैं, पहले प्रिंसिपल का नाम है बेटा, डिवीजन ओ वर्क, बेटा, क्या बोलता है यह प्रिंसिपल डिव बेटा एक आप बहुत बड़ा काम करने जा रहे हो उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में बाट लो बेटा smaller and the manageable task और उस smaller और manageable task को हम बोलने वाले हैं job और बेटा उस job को perform करने के लिए आपको एक trained personnel recruit करना है यह वो trained personnel एक ही जैसे काम को बार-बार करेगा तो बेटा उसकाम में expert हो जाएगा लो बेटा एक example से समझने की खुशिश करते हैं बेटा मालो आपकी organization का नाम है bank ठीक है जी एक bank है और मैं बोलता हूं बेटा bank तो बहुत सारे काम करता है अगर मैं bank के total काम को तो पता नहीं कितने बैट जाएंगे बेटा bank के total काम को आपने divide करना है small and manageable task और बेटा वो जो smaller और manageable task होंगे उसको हम प्यार से बोलने वाले हैं job और इस job को perform करने के लिए हम एक trained personnel को recruit करने लो मैं example से समझाने की कोशिश करता हूं बेटा क्या मतलब है इस चीच का मालो बेटा मैं बोलता हूं bank में 10 स्टाप काम करता है क्या कभी bank में आप ऐसा करते हो कि आपने एक स्टाप को कह दिया कि 100 client तेरे हो गए अब तुझे क्या करना है इन सब के account खोलने है पैसे जमा कर आप एसे विट्रॉल करने है डाविट काड इशू करना है क्रेडिट काड इशू करना है नेड बेंकिंग फैसलिटी मैनेज करनी है लोकर फैसलिटी तुझे देखनी है क्या आप अपने दस के दस स्टाप को ऐसे बलते हैं सब के 100-100 client हो गए अपने 100 clients related हर चीज तुम आने वाला परसान अलग हो गया बहु आपने टोटल वर्क को डिवाइड करा स्मॉलर टास्क में और स्मॉलर टास्क को परफॉर्म करने के लिए एक ट्रेंड वरकर को रिक्रूट किया जिसको कैश काउंटर पर बिठाना था उसको 20 दिन की ट्रेनिंग दी कैस कैस कैसे कैसे स्पीड क्या होगी शाद बहुत कम होगी सोचो तीन महीने के बाद उसकी स्पीड क्या होगी अब यह सोचो एक साल के बाद उसकी स्पीड क्या होगी तो बेटा आप समझ सकते हो जब एक परसन एक ही काम को बार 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 करेगा तो बेटा उस काम में एक्सपर्ट बन बेटा अब मैं चाहूंगा एक बार आप इसको रीड गर लेना कोई भी प्रॉब्लम है आप मुझसे पूछ सकते हो यह प्रिंसिपल यहीं को पर खतम हो जाता है बेटा आज के लिए इतना ही रखते हैं प्यारे बच्चों बाबाए